Hello friends, very good morning. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे और साथ में अपनी तैयारी में लगे होंगे, क्योंकि आपका एग्ज़ाम डेट भी काफ़ी करीब है। तो उसको दृष्टिगत रखते हुए मैंने आपके लिए Establishment Section की कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस की सीरीज़ लेके आए हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, Channel पर नए हैं तो Channel को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें जिससे हमारे द्वारा डाले गए वीडियो की नोटिफिकेशंस आप तक टाइमली पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो सीरीज़ का जो पिछले थर्टी क्वेश्चंस थे उनको हमने वीडियोस में देख लिया है। पहले, इसके पहले मैंने जो वीडियोस अपलोड करा है उसमें हुआ है, और साथ में इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर किसी ने नहीं देखा है तो उसको देख ले। तो स्टार्ट करते हैं आज का यह सेशन। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पे question number thirty one, that is under disciplinary and appeal rules while passing orders for imposing a penalty Disciplinary Authority should invariably pass. Option first है only penalty should be written, speaking orders, judicial orders and none of the above. तो इसका आंसर हो जाएगा that is a speaking orders. So option number two is the right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेकेंड, पूछा जा रहा है admissible joining time for a railway servant under transfer, under transfer is dash dash days provided distance between the new station to where transfer and old station is 2001 kilometer. तो अगर ओल्ड स्टेशन और न्यू स्टेशन के बीच का डिफरेंस डिस्टेंस 2001 किलोमीटर है तो इस केस में एडमिसिबल ज्वाइनिंग टाइम लीव कितना होगा? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा that is a 15 days. ठीक है, so option number three is the right answer. Next question पे आते हैं, question number 33, what action has a railway servant to ensure as per rule 311 of Railway Service Conduct Rule 1966? Maintain absolute integrity, maintain accountability and transparency, do nothing which is unbecoming of a railway servant and none of the above. तो बेसिकली रूल नंबर 3 यह जनरल रूल को बताता है, that is railway service conduct rule 1966 का जो रूल नंबर 3 है वह बेसिकली जनरल रूल को एक्सप्लेन करता है, और इसके अंदर थ्री वन क्लॉज 1 जो है यह रिप्रेजेंट करता है that is every railway servant shall at all the times maintain absolute integrity. ठीक है, जो रूल नंबर 3 क्लॉज 1 सब क्लॉज 1 है तो वह एब्सोल्यूट इंटीग्रिटी मेंटेन करने को कहता है। ठीक है, और यही जो सब क्लॉज 2 होगा, rule number 3 clause 1 sub clause 2, वह अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी, सॉरी डिवोशन टू ड्यूटी को बोले, को मेंटेन करने को कहता है, ठीक है। That every railway servant shall at all the time maintain devotion to duty, ठीक है, मतलब अपने ड्यूटी के प्रति आपका जो समर्पण भाव है वह दिखना चाहिए, मेंटेन रहना चाहिए, ठीक है। और रूल नंबर थ्री जो है वह do nothing which is unbecoming of a railway servant. So every railway servant shall at all the times do nothing which is unbecoming of a railway servants. तो ये बेसिकली रिप्रेजेंट करता है rule number three clause one sub clause three, ठीक है। और इस तरह से जो है तो और भी कई सारे जनरल रूल्स हैं जो कि हर एक रेलवे एम्प्लॉयज़ को फॉलो करने होते हैं, ठीक है। तो इसमें हमने वन टू थ्री को देखा यहाँ पे, ठीक है। रूल नंबर फोर के अकॉर्डिंग जो है तो हमें जो कॉन्स्टिट्यूशंस में जो सुपरमेसी है कॉन्स्टिट्यूशंस की और जो उसके डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ हैं उनको फॉलो करना चाहिए, ठीक है। इस तरह से जो है जैसे आगे जो सोवरेनिटी है, ठीक है, या जो इंटीग्रिटी है उसको और सिक्योरिटीज़ है उसको डिफेंड कर, करना चाहिए हमेशा। पब्लिक ऑर्डर, डेमोक्रेसी और जो हमारे मोरल मोरल वैल्यूज़ हैं उनको हमेशा अपहेल्ड करके रखना चाहिए। तो इस तरह से कुछ जनरल रूल्स जो हैं तो हर एक रेलवे सर्वेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इनमें हमने देखा तो इसका आंसर हो जाएगा, यहाँ पूछा है रूल थ्री वन क्लॉज वन के बारे में, तो बेसिकली इसका हो जाएगा maintain absolute integrity. So option number first is the right answer. Next question है, which one of the following is not covered under Railway Service Conduct Rule 1966? Maintain courtesy and good behavior with the public. Refrain from doing anything which is or may be contrary to any law, rules, regulations and established practices. No railway servant shall give or take or abet the giving or taking of dowry. Railway servant shall employ to work any child below the age of 14 years. तौबा तौबा, ठीक है। तो railway servant shall employ to work any child below the age of 14 years, ठीक है, it is a crime. So railway servant shall employ to work any child below the age of 14 years, ये तो पढ़ने की उम्र है, ठीक है। So option number 4, this is not covered under Railway Service Conduct Rule 1966. Okay, next question पे आते हैं। Which of the following नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 35 के अंदर, which are the following website portal deals with the passing of bills by account department? H R M S, I P A S, LIMS और अर्पण। तो इसको हमने देख लिया है या सभी आपको सभी को पता होगा इसका आंसर। तो अकाउंट डिपार्टमेंट बेसिकली जो है आई पी ए एस यूज़ करता है, ठीक है, that is a integrated payroll and accounting system. So option number 2 is the right answer, ठीक है। यह बेसिकली ए I am S का पार्ट है, ए I am S portal, ठीक है, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम का पार्ट है आई पी ए एस। और एक दूसरा पार्ट होता है that is R E S S, जिसके अंदर रेलवे एम्प्लॉय सेल्फ सर्विसेज को बोलते हैं, ठीक है। एच आर एम एस आप सभी को पता है, एच आर एम एस अभी आया था क्वेश्चन में, पिछले क्वेश्चन में भी हमने देखा था यहाँ पे, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम, जिसके अंतर्गत हम जितने भी पास पी टी ओज हैं जैसे ए पी आर्स वगैरह, ये सब डील्स होते हैं। इसके अलावा एल I am B S हमने देखा था, legal information management and briefing system, जो डिपार्टमेंट ऑफ लीगल अफेयर्स है, ठीक है, तो वो इसके बारे में डील करते हैं। इसके अलावा अर्पण की बात करें तो अर्पण इज नथिंग बट एक पेंशन पोर्टल है एक तरह से, that is advanced railway pension access network, ठीक है, जिसको हम अर्पण बात करेंगे, ठीक है, जिसका मतलब होता है, अर्पण मतलब होता है ऑफरिंग, ठीक है। So advanced railways pension access network है अर्पण, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 36 के अंदर आएँगे, the standard hours of duty for intensive staff is dash dash per week. तो इंटेंसिव स्टाफ के लिए जो, अ, ड्यूटी है वह 42 आवर्स पर वीक होता है, ठीक है, 42 आवर्स पर वीक। कॉन्टिन्यूअस के लिए जो है तो 48 आवर्स पर वीक होता है स्टैंडर्ड आवर्स, ठीक है। सो 42 hours per week is the right answer. Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 37 पूछा है, इसमें दो स्टेटमेंट दिया हुआ है। All India leave travel concession can be availed once in a block of 4 years, and दूसरा स्टेटमेंट दिया है for this railway employees have to surrender their privilege passes for that year. तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं यहाँ पे। So option number 3 is the right answer, both 1 and 2 are correct, ठीक है। AILTC scheme के तहत जो है यह चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38, the family of a railway servant who dies during service may be allowed to retain railway accommodation for months on normal rent, 6 months, 12 months, 24 months and 36 month. तो इसका आंसर हो जाएगा दैट इज 24 मंथ्स।
ठीक है, तो नॉर्मल रेंट पर जो है तो दो साल तक कोई भी रेलवे सर्वेंट्स की जो डेथ कर गया है उसकी फैमिली नॉर्मल रेंट पर रेलवे अकोमोडेशंस में रह सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number thirty nine, that is encashment of leave on average pay availing railway pass pass while in service cannot be more than dash dash days, 60, 90, 100 and 120। तो इसका आंसर हो जाएगा 60 डेज। ठीक है, जो इनकैशमेंट होता है वह सिक्स टाइम्स होता है इन पूरे इंटायर सर्विस में, और एट अ टाइम जो है टेन डेज़ का लीव इन कैश करा सकते हो आप। तो इस तरह से total six into ten that is a sixty days हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंतर्गत आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी की बात करेंगे। यहाँ पे पूछा जा रहा है a railway servant seeking voluntary retirement from service should have completed at least dash dash years of qualifying service, ten years, twenty years, fifteen years and twenty five years. तो अगर यहाँ पे वी आर एस की बात हो रही है, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा that is option number two, twenty years. ठीक है, so a railway servant seeking voluntary retirement from service should have completed at least twenty years of qualifying service. Next question पे आते हैं, question number forty one, consider the following and indicate the correct statements. Option number A दिया है यहाँ पे, railway servant who is removed from service after disciplinary proceedings shall not be considered disqualified for future employment under the government. Option B दिया है, railway servants who are dismissed from service shall be considered disqualified for future government service. तो यहाँ पूछा जा रहा है, देखिए पहला केस में है कि रेलवे सर्वेंट्स अगर उसका रिमूवल होता है from the service after disciplinary proceedings, तो इस केस में वह कोई भी फ्यूचर गवर्नमेंट्स में जो है अंडर अंडर गवर्नमेंट्स कोई भी फ्यूचर एम्प्लॉयमेंट्स के लिए डिस्क्वालीफाई रहेगा। और अगर डिसमिसल हुआ है तो इस केस में जो है he shall be considered disqualified for future government service. तो इसमें पूछा गया है कि railway servants who is removed from service after disciplinary proceeding shall not be considered disqualified for future employment under government, और railway servants who are dismissed from the service shall be considered disqualified for future government service. तो यहाँ रिमूवल के केस में जो है यहाँ बोल रहा है क्या कि he shall not be disqualify, ठीक है, जो कि गलत है, ये स्टेटमेंट गलत है और ये दोनों स्टेटमेंट गलत है। यहाँ पे अगर यह केस यहाँ पे डिसमिस्ड का होता तो ये सही होता, और ये केस यहाँ पे रिमूवल का होता तो ये सही होता। ठीक है, तो railway servant who is dismissed, अगर कोई डिसमिसल हुआ है तो इस केस में he shall not be considered disqualify for future employment under government. ठीक है, मतलब वह जो है तो क्वालिफाइड रहेगा। लेकिन अगर कोई रिमूवल किया गया है अगर, तो he shall be always disqualified for future government service. ठीक है, so both options are incorrect. So option number D is the right answer for this question. Option number 4 is the right answer. That means what? Both A and B are incorrect. Okay, next question number 42 पे आते हैं। पूछा है no disciplinary proceedings can be initiated against a retired railway servants for an offence that had taken place more than dash dash before the issue of charge sheet. तो इसका आंसर हो जाएगा that is a option number 3, 4 years. ठीक है, सो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 4 इयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 43, what is the full form of F N R. तो एफ एन आर का फुल फॉर्म क्या होता है, that is a freight name record. ठीक है, सो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेट नेम रिकॉर्ड। जैसे पी एन आर का फुल फॉर्म होता है पैसेंजर नेम रिकॉर्ड, वैसे ही एफ एन आर का freight name record. P N R 10 digit का होता है और एफ एन आर जो होता है वह 11 डिजिट का नंबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, within how many days after the date of accident D A R action must be taken. So after D plus 90 days, D plus 90 days D A R action must be taken. So option number 3 is the right answer, that is D plus 90 date, where D is the date of accident. तो डेट ऑफ एक्सीडेंट से 90 डेज के अंदर जो है तो D A R action must be taken. Next question है, power plan indicates the number of locos required for. तो पावर प्लान जो है बेसिकली वह किसके लिए पूछा जा रहा है यहाँ पे, नंबर ऑफ लोकोज की रिक्वायरमेंट जो होती है वह किसके लिए होती है। तो coaching service, freight service, parcel express train, departmental activities. तो इसका आंसर हो जाएगा that is a freight services. So power plan indicates the number of locos required for freight services. Option number 2 is the right answer. Next question पे आते हैं, question number 46, the running staff should not normally be kept away from the headquarter for more than dash dash hours at a stretch. तो एक स्ट्रेच में अगर बात करें यहाँ पे तो more than 72 hours, more than 72 hours से ज़्यादा रनिंग स्टाफ को अवे फ्रॉम द हेडक्वार्टर्स नहीं रखा जा सकता। So option number 3 is the right answer. और 72 आवर्स मीन्स 3 डेज। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 47, Loco pilot involves in SPAD cases should be sent for refresher courses. 10 working days, 12 working days, 14 working days and 21 working days. तो स्पाड केसेस की अगर बात करें तो it is a basically type of indicative accidents. Indicative accidents जो होते हैं वह तीन टाइप के होते हैं, ठीक है, जिन्हें हम एफ क्लास, जी क्लास और एच क्लास में डिवाइड करते हैं। तो एफ क्लास का जो इंडिकेटिव एक्सीडेंट्स होता है वह अवर्टेड कोलिजन कहलाता है। G class is a breach of block rules और एच क्लास जो होता है that is a SPAD, train passing signal at danger, और ठीक है signal passing at danger is called a SPAD. तो इस केस में, अ, रिफ्रेशर कोर्स के लिए लोको पायलट को भेजा जाता है for 21 working days. So option number 4 is the right answer. Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 48 पूछा जा रहा है periodical medical examination is done at the termination of every period of dash dash till the attainment of 45 years. तो जो पीएमई किया जाता है at the termination of every period, तो हर 4 ईयर में जो है तो इसको किया जाता है, ठीक है, period of 4 year till the attainment of 45 years. So option number 2 is the right answer. Okay, next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 49, EOTT means. तो EOTT is nothing but a end of train telemetry system. So option number 4 is the right answer, that is end of train telemetry system. तो बहुत कमाल की चीज़ है यह EOTT। बेसिकली इसका जो कॉस्ट है एक EOTT डिवाइस का वह है अप्रॉक्सीमेटली 10 लाख रुपए है। इसके अंदर यह किया गया है कि एक पूरी ट्रेन को एक सिस्टम की तरह यूज़ किया जाएगा, ठीक है, जिसमें लोकोमोटिव ड्राइवर और जो लास्ट वैगन के बीच में यहाँ पे एक कम्युनिकेशन स्टैब्लिश किया जाएगा। अच्छा, EOTT system अगर इस्टेब्लिश हो गया तो यह गार्ड को रिप्लेस कर देगा। इंडियन रेलवेज में जो लास्ट वैगन है, मतलब एज अ ब्रेक वैन जिसको यूज़ किया जाता है, जहाँ पे गार्ड रहता है, तो उसको रिप्लेस करने के लिए डिवाइस लाया गया EOTT, ठीक है। तो इसके अंदर बेसिकली दो यूनिट्स होगी, एक यूनिट जिसको हम CDU बोलेंगे, that is a cab display units, ठीक है, वह लोकोमोटिव में लगा होगा, और एक यूनिट जो होगा वह सेंस एंड ब्रेक यूनिट जिसको SBU बोलेंगे, वह लास्ट कोच या वैगन में लगा होगा, और इनके बीच जो है कम्युनिकेशन स्टैब्लिश रहेगा, ठीक है, एक, अ, वायरलेस कम्युनिकेशन स्टैब्लिश रहेगा, ठीक है। That is both the units are fitted with a radio transmitter which communicate with each other, ठीक है। अगर, और अगर इन बिटवीन इनके बीच में अगर कम्युनिकेशन ब्रेक होता है तो इस केस में, अ, ड्राइवर द्वारा यह समझा जाएगा कि ट्रेन पार्ट हो गया है, ठीक है। और ट्रेन पार्टिंग के केस में ठीक है, driver as the it indicates the driver the parting of the train and to apply brake to the rear unit. और इस तरह से जो है तो कोलिजन लास्ट वाला जो पोर्शन है इसको कोलिजन होने से अवॉइड किया जा सकता है। ठीक है, तो ये बेसिकली गवर्नमेंट का प्लान है इसको कि जो हमारा डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स है उसके अंदर लगभग टेन, जितना वन थाउजेंड ट्रेन्स जो है तो विदाउट गार्ड चलाया जाएगा। देखिए कहाँ तक सक्सेसफुल हो पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many dependents are allowed in a complimentary passes. तो basically there are two dependents are allowed in the complimentary passes. So option number first is the right answer. Question number 51 पे आएंगे। When a break in service due to participation in an illegal strike is condoned by the president as dies on, the period of service before the break will be treated as continuous with the period of service after the break. And option number B दिया है यहाँ पे, but the period of break itself will not be considered for any purpose. So only A is correct, only B is correct, both A and B are correct and both A and B are in. ठीक है, तो यह इलीगल स्ट्राइक का केस है बेसिकली। जब भी आप, आ, कोई भी एम्प्लॉय है अपनी सर्विस को ब्रेक करके वह इलीगल स्ट्राइक में पार्टिसिपेट करता है, तो इस केस में जो प्रेसिडेंट का एक्शन है उसके बारे में बताया गया यहाँ पे। So the period of service before the break will be treated as continuous with the period of service after the break. ठीक है, and the, uh, but the period of the uh, break itself will not be considered for any purpose. ठीक है, जो ब्रेक का पीरियड है, ठीक है, जिस, uh, में आपने वर्क में पार्टिसिपेट नहीं किया है, तो इस केस को किसी पर्पज के लिए कंसीडर नहीं किया जाएगा। इसलिए, uh, option, both option is correct, so both A and B are correct. Next question पे आते हैं, question number 52। When a railway servant who has been granted leave not due resigns from service or retires voluntarily without returning to duty, so the leave not due shall be cancelled. And option B है his or her resignations or retirement shall take effect from the date on which that have led that have had commenced and the leave salary shall be recovered.
देखिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे। ये, अ, क्वेश्चन में यह बोला जा रहा है कि जो, अ, रेलवे सर्वेंट्स है अगर कोई और उसने लीव नॉट ड्यू ग्रांट किया है और वह इसके बाद, अ, अपनी सर्विस से रिज़ाइन करता है या वॉलंटरीली रिटायर होता है, ठीक है, विदाउट रिटर्निंग टू ड्यूटी, तो इस केस में leave not due shall be cancelled. तो उसका लीव, जो लीव नॉट ड्यू होगा वह कैंसिल हो जाएगा और जो उसका रेजिग्नेशन है या जो भी वॉलंटरी रिटायरमेंट ले रहा है that shall take effect from the date on which that leave has commenced, ठीक है, तो उसी दिन से उसको रिटायरमेंट, अ, मान लिया जाएगा, ठीक है। And the leave salary shall be recovered, और जो लीव की सैलरी है वो उसकी रिकवर्ड हो जाएगी। So both A and B are correct, so option number 3 is the right answer. Okay, question number 53 क्या है? Unless the president approves no temporary railway servant shall be granted extraordinary leave on one occasion in excess of dash dash without a medical certificate. So 30 days, 45 days, 90 days and 180. इसका आंसर हो जाएगा that is a 90 days. So option number 3 is the right answer. Next question पे आते हैं। In selections anticipated vacancies are assessed on the basis of the following factors. Option A दिया है vacancies due retirement or superannuation, likely acceptance of notice for voluntary retirement or resignations, the vacancies in higher grade in the channel. Option B दिया है staff approved for deputation to other units, staff already empanelled for ex cadre posting, newly created posts and staff likely to go on transfer to other railways or divisions during the period under considerations. So only A is correct, only B is correct. जब भी आप सिलेक्शन से एंटिसिपेटेड वैकेंसीज को असेस करते हो तो इन दोनों फैक्टर्स को आप ध्यान में रखते हो, ठीक है। So option A and B both are correct. Okay, so option number 3 is the right answer. Next question पे आते हैं। Question number 55, panels drawn by the selection board and approved by the competent authority shall be current for 2 years from the date of approval or till these are exhausted, whichever is earlier. So इसका आंसर हो जाएगा that is both A and B are correct. Okay, next question है An employee refusing promotion, option A दिया है shall be debarred from future promotion for 1 year but he और she shall be allowed to remain at the same station in the same post, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है promotion after 1 year will be subject to the validity of the panel, otherwise he will have to appear again in the selection, ये भी सही है। So both A and B are correct, so option number 3 is the right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 57। देखिए इतने बड़े-बड़े क्वेश्चंस है तो इन्हें, इनसे डरना नहीं है। क्वेश्चंस लिखा है ऑप्शन ए, दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। पहला स्टेटमेंट है reduction to a lower stage in the time scale of a pay for a specified period with a further directions as to whether on the expiry of such period the reduction will और will not have the effect of postponing the future increments of his pay is a minor penalty. ठीक है, यहाँ पे क्या बोला है, रिडक्शन विल और will not have the effect of postponing the future increments. और ऑप्शन बी दिया है जो B statement, reduction to a lower stage in the time scale of pay by one stage for a period not exceeding 3 years without cumulative effect and not adversely affecting his pension is a major penalty. ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट की अगर बात करें यहाँ पे तो यहाँ तक तो ठीक है, reduction to a lower stage in the time scale of pay for a specified period, ठीक है, लेकिन यह जो डेफिनेशन है वह कहीं Minor Penalties को सूट नहीं करता और यह डेफिनेशन जो है Major Penalties को सूट नहीं करता। ठीक है, इसलिए इस केस में इसका both A and B are incorrect होगा। Okay, so option number 4 is the right answer. Next question देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 58, under which rule of the railway servant discipline and appeal rule 1968 penalties that can be imposed on any railway servant are specified. तो यहाँ पे D&AR 1968 की बात की जा रही है, तो इसके अंदर जो Major Penalties है वह रूल नंबर 6 के अंतर्गत स्पेसिफाइड की गई है। ठीक है, so penalties specified under rule number 6 is the right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 59 पे आएँगे। पूछा गया है, दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं यहाँ पे। स्टेटमेंट ए है post retirement complimentary passes can be withheld as a penalty under the railway servants disciplinary and appeal rule 1968 for offences committing during service.
देखिए यहाँ PRCP की बात हो रही है, ठीक है, तो PRCP के लिए यह कथन सही नहीं है। ऑप्शन नंबर बी की बात करें अगर तो PRCP that is post retirement complementary pass can be disallowed as per provisions in railway servant pass rules for unauthorised retention of railway quarters. तो यह बिल्कुल सही है। अ, अगर आप unauthorised retention of railway quarter करते हैं तो इस केस में PRCP can be disallowed. Okay, so only B is the correct option. So option number 2 is the right answer. इस केस में option number 2 is the right answer. Okay, next question आते हैं, क्वेश्चन नंबर 60। ऑप्शन, अ, फिर से यह स्टेटमेंट दिया हुआ है कि premature retirement is not a penalty under, uh, railway service, uh, discipline and appeal rule and is order as an administrative measure. And option number B दिया है या स्टेटमेंट बी दिया है, compulsory retirement is a major penalty under railway service discipline and appeal rules that is less severe than the penalty of removal and dismissal. So only A is correct, only B is correct, both A and B are correct and both A and B are in. तो ये दोनों स्टेटमेंट्स को अगर देखें तो यहाँ बात की जा रही है प्री मैच्योर रिटायरमेंट्स की। तो basically premature retirement is not a penalty, ठीक है, it is an administrative measure, ठीक है, that is ordered by the competent authority. So option number A is the right answer. और ऑप्शन बी की अगर बात करें या स्टेटमेंट बी की बात करें तो यहाँ पे लिखा है compulsory retirement is a major penalty, ठीक है, that is less severe than the penalty of refusal and removal and dismissal. तो ये भी सही है, ठीक है। So both A and B are the correct. तो इस तरह से हमने टोटल 60 क्वेश्चंस जो है कंप्लीट कर लिया। आप दोनों वीडियोस को जो है तो बारी-बारी से देखें और रिवाइज करें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।